स्वागत है आपका Mechanical Educational Forum में। आशा है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Thermodynamics के ऊपर। Thermodynamics क्या होता है, इसको ना बहुत ही बहुत ही इजी भाषा में मैं आपको बताऊंगा कि Thermodynamics ये जो वर्ड है उसका मतलब क्या है, और यहीं से आपको पता चल जाएगा कि Thermodynamics में हम करते क्या हैं। ठीक है, बुक्स आप देखिएगा तो उसमें अच्छी अच्छी डिफिनीशन लिखी हुई है, लेकिन जो एग्जैक्ट मतलब है Thermodynamics का वो आपको यही पता चलेगा। अगर आपको Thermodynamics का ये जो मैं बताऊंगा वो पता है तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं पता है तो कोई बात नहीं, मैं हूँ ना। तो चलिए पहले देखते हैं Thermodynamics का मतलब क्या है। देखिए, ये जो आपका Thermodynamics वर्ड है ये दो वर्ड का कॉम्बिनेशन है। फर्स्ट है हमारा थर्म और दूसरा है आपका Dynamics. ये दोनों ग्रीक वर्ड्स हैं। Thermodynamics आपके दो ग्रीक वर्ड्स हैं और इन्हीं को कंबाइन करके Thermodynamics वर्ड बना है। तो देखिए, थर्म का जो मतलब होता है वो आपका होता है energy, और Dynamics का मतलब होता है transformation. देखिए, कई बार आपको ये कन्फ्यूजन होता है, हो जाता है कि थर्म का जो मतलब होता है वो heat होता है, लेकिन ये सही नहीं है। थर्म का मतलब heat नहीं होता, energy होता है। कैसे, वो मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। और energy भी है, ये तो बहुत ही फंडामेंटल सा टॉपिक है। Energy क्या होती है तो आपका स्कूल लेवल से ही पता होगा, तो मैं बताऊंगा नहीं energy क्या होती है, मैं आगे चलता हूँ, ठीक है। इतना मैं उम्मीद कर सकता हूँ कि आपको energy के बारे में पता होगा, क्योंकि आप इंजीनियरिंग मैकेनिक्स पढ़ चुके हैं और उसमें energy के बारे में भी आपने पढ़ा होगा, ठीक है। ठीक है, देखिए energy भी कई टाइप्स की होती हैं। ये होती है स्टोर्ड energy, स्टोर्ड energy होती है, ट्रांजिशन energy, कंजर्वेटिव energy और नॉन कंजर्वेटिव। इतने टाइप्स की जो है हमारी energy होती है, ठीक है। थोड़ा कट रहा है ना, energy होती है, इतनी टाइम्स की हमारी energy होती है।
अब बात है कि इतनी टाइप्स की जो energy होती हैं, इनमें भी स्टोर्ड energy में भी हम देख लेते हैं क्या क्या होता है। स्टोर्ड energy में आपका आता है इंटरनल energy, ठीक है, इंटरनल energy, इंटरनल मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, internal energy, potential energy, kinetic energy. Transition में आपका आता है वर्क एंड heat. और कंजर्वेटिव में ऐसी energy आती है जो कंजर्व होती है किसी वस्तु में, ठीक है। जैसे सपोज करिए मैं कोई हाइट पर ये पेड़ रख रहा हूँ, ग्राउंड से कुछ हाइट पे है ये, तो इसके पास स्टोर्ड energy क्या है, मतलब energy जो है इसके पास है वो क्या है, कंजर्व जो energy है वो है इसकी पोटेंशियल energy. मैं कंजर्व energy है, जब मैं इसको नीचे करूँगा तो काइनेटिक energy में बदल जाएगा, तो energy इसमें कंजर्व्ड है, ठीक है। उससे न कंजर्वेटिव में जो कंजर्व नहीं होती है, जैसे फ्रिक्शन, यहाँ पे कंजर्व energy नहीं है। फ्रिक्शन पिक्चर में तभी आता है जब वो मोशन कर रहा हो, तभी पिक्चर में आता है। इतना तो आपको पता होगा, ये बेसिक सी चीज़ है। तो स्टोर energy में आपकी इंटरनल energy, पोटेंशियल energy और काइनेटिक energy आती हैं। ट्रांजिशन जो energy होती है इसमें वर्क और heat आता है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि energy का मतलब ये थर्मल, थर्म का मतलब heat होता है। थर्म का मतलब केवल heat नहीं होता, थर्म का मतलब energy होता है, और इन heat भी energy है। Heat is also form of energy, लेकिन थर्म का मतलब केवल heat नहीं होता, थर्म का मतलब energy होता है thermodynamics में, ठीक है। और उस energy में इतनी सारी energy आती है, internal energy, potential, kinetic, work and heat, ठीक है। ट्रांजिशन का मतलब वर्क और heat आती है। ट्रांजिशन का मतलब वो होता है जो जब ये फ्लो करती हैं तभी पता चल पाता है कि ये कितनी है। जैसे वर्क और heat आपको पता है ये बाउंड्री फिनोमिना नहीं और पाथ पर डिपेंड करती हैं। जब बाउंड्री क्रॉस करेंगी तभी पता चलेगा कि वर्क इतनी है या heat इतनी है। ये होता है थर्म का मतलब। ट्रांसफॉर्मर, transformation का मतलब होता है कि ट्रांसफॉर्म कर देना। एक कोई चीज़ है, मान लीजिए ये कोई चीज़ है, इसको किसी दूसरे फॉर्म में ट्रांसफॉर्म कर देना। ये बात अलग है कि ये मैटर कुछ और है, ये कितनी होगी कितनी नहीं होगी ये अलग मैटर है। transformation का मतलब होता है कि एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में ट्रांसफर कर देना, transformation कर देना उसका। जैसे समझ लीजिए thermodynamics में आप क्या देखते हैं कि heat को वर्क में मैं एग्जांपल ले रहा हूँ एक, वर्क को हीट में और हीट को वर्क में कन्वर्ट किया जा सकता है। ये कितना होगा ये अलग मैटर है क्योंकि हीट एक लो ग्रेड energy है और वर्क एक हाई ग्रेड energy है। हीट को कम्प्लीटली वर्क में कन्वर्ट करना इम्पॉसिबल है, ठीक है, ये बात आपको पता होगी। मैं केवल एग्जांपल ले रहा हूँ। transformation का मतलब ये होता है कि हीट को वर्क में और वर्क को फिर हीट में कन्वर्ट किया जा सकता है, ये मतलब होता है transformation का। और energy का मतलब होता है केवल हीट नहीं, ट्रांस energy में केवल हीट नहीं आता, इसमें इतनी सारी energy आती है। तो जब इन दोनों वर्ड को हम जोड़ देंगे, energy और transformation, तो हमारा क्या मतलब हुआ, energy का transformation ही thermodynamics है। फिर से, energy का transformation ही thermodynamics है। और यह इस चीज़ के बारे में हम जिस सब्जेक्ट में पढ़ते हैं वो हमारा thermodynamics है। क्लियर? क्लियर हुआ? आप कमेंट में सेक्शन में बताइए हमें क्लियर हुआ कि नहीं। energy का transformation ही thermodynamics है। और थर्म का मतलब होता है energy, इसमें इतनी सारी energy आती है, केवल हीट नहीं आता, ठीक है। और Dynamics का मतलब होता है transformation, transformation energy का transformation ही thermodynamics है। सिंपल सी, सिंपल सी बात। बुक में आपको बहुत सारी ऐसे डिफिनीशन है जो मिल जाएंगी, जो आपको बताएंगी कि वो डिफिनीशन गलत नहीं है, लेकिन आपको समझ नहीं आएगा। तो यहाँ से आप जब इस चीज़ को समझ लीजिएगा तो जिस जो भी डिफिनीशन हो thermodynamics के, मैं कुछ डिफिनीशन को, अ, डिस्क्रिप्शन में भी लिख दूंगा, वो आपको समझ आ जाएगा कि thermodynamics का मतलब क्या है, और जो इतने भी डिफिनीशन है वो सभी आपको समझ आ जाएंगे। तो एक और बात, अगर आप ये समझते हैं कि थर्म का मतलब केवल हीट होता है तो अपने दिमाग से हटा दीजिए। थर्म का मतलब thermodynamics energy होता है, केवल हीट नहीं होता। हाँ, हीट भी एक energy है, ये बात सही है, लेकिन energy में इतनी सारी आती है, ये मतलब होता है thermodynamics में। समझ रहे हैं बात को? तो मैं एक छोटी सी डिफिनीशन लिख देता हूँ thermodynamics का, यहीं पर मैं लिख देता हूँ, ठीक है। क्या? Transformation of energy is thermodynamics, transformation of energy is thermodynamics. मैं पेन का यूज करता हूँ, ठीक है।
Transformation of energy is thermodynamics. बस, और कुछ नहीं, और कुछ नहीं। और आप और भी डिफिनेशन चाहते हैं तो मैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगा, लेकिन Thermodynamics का मतलब यही होता है, energy का transformation ही Thermodynamics है। बुक में आपको energy का इंटरेक्शन भी मिलता है, बात वही है, बात बिल्कुल वही है। Energy का transformation कहिए, energy का इंटरेक्शन कहिए, बात वही है, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और मैं जो बा-, जो बातें इसमें बताई वो आपको पसंद आई होगी। आपकी नॉलेज अगर थोड़ी सी भी बड़ी हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, पसंद नहीं आए तो डिसलाइक करिए, लेकिन कुछ तो करना है ना, कुछ तो करना है, ठीक है। Thank you.